7.2.4 विज्ञान बनाम धर्म प्रबोधन के समर्थकों के विचार में धर्म मनुष्य को अंधविश्वासी, डरपोक और गुलाम बना देता है उनका मानना था कि धर्म के नाम पर लडाईया होती है और मनुष्य का खून बहाया जाता है वे खास्त और से धर्म पर कैथोलिक चर्च के एकाधिकार के खिलाब थे उनका मानना था कि चर्च के एकाधिकार के कारण मनुष्य अपनी बुद्धी पर विश्वास ना कर पुजारियों के चमतकारिक कहानियों पर विश्वास करने लगे और उनकी कटपुतली बने अधिकांश प्रभोधन चिंतक नास्तिक नहीं थे बल्कि उनका प्रयास था कि इश्वर का विज्ञान और स्वतंत्रता सम्मत आधार खोजें उन्हें डर था कि नास्तिकता मनुश्य को नेतिकता से दूर ले जा सकती है विज्ञान की मदद से विश्व के बारे में जो जानकारी प्राप्त हो रही है वह इस बात का प्रमाण है कि स्रिष्टिकर्ता इश्वर कितना महान है लेकिन वे इश्वर और धर्म को किसी व्यवस्था संगठन ये पुजारियों के हाथ नहीं सौपना चाहते थे 7.2.5 स्वतंत्रता प्रबोधन के समर्थक व्यक्तिगा स्वतंत्रता में गहरी आस्था रखते थे और उनका मानना था कि लोगों पर अगर कोई कानून लागू करना है तो वह उनकी सहमती से ही हो सकता है इस कारण वे हर तरह के गुलामी गयर लोग तांत्रिक व्यवस्थाएं और निरंकुषता के खिलाब थे लेकिन इसके बावजूत प्रबोधन के कई चिंतक ततकालीन निरंकुष शाषकों के निकट मित्र और सलाकार थे उनके प्रभाव से इन शाषकों ने अपने राज में सुधार लाने का प्रयास किया 7.2.6 प्रबोधन की आलोचना जिस समय प्रबोधन आंदोलन अपने चरम पर था उसी समय यूरोप में अध्योगी करण के कारण प्रकृति का दोहन, प्रदूशन और मजदूरों का शोशन हो रहा था राजनेतिक क्रांतियों के कारण पुरानी जीवन पद्धतियां नश्ट हो रही थी उसी समय अमेरिका, आस्ट्रेलिया, भारत आदी देशों में, जनजातियों में सादगी और भाईचारे का जीवन उन्हें देखने को मिला जो लोग अधोगी करण के कारण त्रस्त थे, वे आधुनिक यूग की आलोचना करने लगे और उसके साथ विज्ञान और बुद्धिवाद का भी विरोध करने लगे रुमानी, रुमांटिसिस्ट, आंदोलन के दार्शनिक जैसे रूसो, कवी, लौर्ड बायरन और कलाकार प्रमुक थे वे आधुनिक और द्योगिक यूग की जगा एक कल्पित ग्रामिन जीवन जो प्रकृति के विनाश पर नहीं बलकि उसके साथ सामनजस से पराधारित हो की पैरविक कर रहे थे वे तेजी से लुप्त हो रही लोगकला और संस्कृति को बचाना चाहते थे जहां प्रबोधन ने दुनिया को समझने की विज्ञान की शक्ति का गुडगान किया वही रुमानियों रुमांटिसिस्ट ने उन बातों पर ध्यान आकरशित किया जिने भावनाओं व अहसासों से ही समझा जा सकता था रुमानियों ने प्रबोधन के विकल्प में भारतिय, चीनी और जापानी संस्कृति और साहित्यों का सहारा और उनके अध्यन पर जोड़ दिया इसके फलस्वरूप कालिदास जैसे संस्कृत कवियों की कृतियों का यूरोप भाशाओं में अनुवात किया गया कालिदास के नाटक शकुंतलम ने रुमानी साहित्यकारों को बहुत प्रभावित किया रुमानी कलकारों ने रेनोसा से शुरू हुए यथार्थवात को त्याग दिया और सपस्ट आकृतियों की जगा दुंदलेपन तुफानी वातवरन आधी पर जोड़ दिया उनके द्वारा दर्शा आये गए लोग भी भैबीत या अचंबित लगते थे